पहले टेस्ट में सवालात के जवाबात से पहले मैं कुछ बात है अर्च कर देता हूं जो लोगी वीडियो को इसको पहले मरतबह देख रहा हैं वो इसको आखिर तक देखें उसके बाद ही कोई कमेंट करें बीच में कोई सवाल कमेंट में ना पूछें test جو ہے جن لوگوں نے اس کے اندر حصے داری لی کافی ٹھیک رہا سوال سے کافی لوگوں کے علم اضافہ ہوگیا ہوگا اور جو ہماری سننی عوام ہے بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں جو ان کو معلوم نہیں ہوتے کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو ان کو معلوم نہیں ہوتے اللہ طبعہ وطالعہ کے عقیدے کے تعلق سے بس وہ اتنا سمجھتے ہیں کہ اللہ ایک ہے ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ہے और शिर्क वगेर नहीं करने से आगे पीछे की चीज़े उनको मालूम नहीं होती है जात, सिफाद, उसका हादिस होना, कदीम होना के तालुक से लोगों को इल्म नहीं होता इसके शुरू कराने का भी असल मकसद यही है या हमारी अवाम के अंदर, चुके इल्म की बहुत ज़्यादा कमी है तो अब क्योंके गहर जरूरी और फिजूल की वीडियो देखने से बहतर है कि वो अपने इल्म में इजाफा करे जिन लोगों को पहले से चीज़े मालूम है तो उनको verified हो जाएगी, confirm हो जाएगी क्या हमारे मसाइल जो जहनों में थे वो दुरूस्त थे या नहीं थे इसलिए इल्म दीन को सीखने सिखाने के लिए जैदा तर अपने अकाइद और मसाइल को लोगों तक पहुंचाने के लिए जो है टेस्ट की सेजन जो है वो शुरू किये गए हैं अब इसके अंदर जो पहला टेस्ट रहा है उसके अंदर जिन लोगों ने प्रिसेड़ी कि इसने लड़के थे जिन लोगों ने चौरिप पर्सेंट ने पार्टेस्पेटऑ गता तकरीबन 14 वन्दरा के करीब परसेंट में इसमेह से लिया वज्डा क करीबन यह रही होगी कि नेट प्रॉब्लम यह उनको इस्तेवाल करना नहीं आता क्योंकि बहुत सारे कमेट ऐसे उनको आखरी मुद्द तक यही नहीं पता चला था कि इसको टेस्ट को देना कैसे है ऑनलाइन जबके सारा प्रोसिस ऑनलाइन टेस्ट की वीडियो में बता दिया गया था तो इसलिए लड़कों के जीतने की तैदा ज्यादा बढ़ गई और इसमें इनाम इसलिए अलग लग रखे गई क्योंकि अगर अलग अलग ना रखे जाते फस्स एक इन धरड़ वालों को तो मुम्किन था कि कोई खातून इसमें यानि जीत इनाम की रिकम को ना जीत पाए दूसरी बा हैं बाकी के सब के आठ या नौ रहे तो इसका मतलब यह हुआ कि 86% लड़कों में भी इस चीज का नियाकाइद को लेकर बहुत जादा कन्फ्यूजन है कुछ मसाइल इससे सामने इसमें टेस्ट में सवाल आ गए तो और आने भी चाहिए तो जाहिरे कि टेस्ट है तो कोई इसमें ABCD पहाड़ा तो होगा नहीं जो आसान आप लोग भर दो तो फाइद है गया उसमें ऐसी चीज होंगी जो कि हमें महसूस होगा कि आवाम शायद इसमें कन्फ्यूज है या उनको नहीं मालूम ताकि उनका इल्में इजाफा हो जो चीज मालूम हो उसको पूछ के करन भी क्या है मसला अगर यह लिख दे अल्ला ताला कितने हैं तो इस सवाल का कोई फायद है नहीं सभी जानते हैं दूसरा यह कि उन साथ लोगों के चलो नाम बता क्योंकि तादाद में थोड़े कम है मैं इसलिए नाम अनौंस कर रहा हूं हर वीडियो में सारे नंबर लाने वाले बैटे में बैटे जो लाते हैं उनके सब के नाम अनौंस में ज़रूर ही नहीं है तीन लोगों के नाम अपने रिजल्ट में देख लिए होंगे कमिलिटी में उसके अलावा लोगों के पूरे 100 परसंट आएं वो शादाव रजा हैं नागपूर से इम्तियाज आलम है बिलाई से बिलाई है और मुकर्रम अली चिष्टी रतलाम से और सलमान रजा गोरखपूर यूपी से जिन लोगों ने पूरे 100 नंबर लिये हैं बाकी लोग पूछ रहे थे कि रिजल्ट अपना कहां देख सकते हैं कितने नंबर हैं अब इन लोगों ने 100 नंबर पूरे या इन 7 में से 3 को किस तरह चूज किया गया तो चूली में यह टाइमिंग के चूज किया गया इन 7 में सबसे फास्ट जवाब सब्मिट करने वाले जो 3 ते वही 3 टॉप आएं तो इसी तरीके से जिन लोगों के नंबर पूरे आएंगे यानि 10 नंबर के टेस्ट में पूरे 10 मा जवाब दिया उसकी यानि गलती की तादाद उसमें जयादती करीब 51-52 परसेंट ने गलत जवाब दिया 2-3 परसेंट को मालूम नहीं था और 46 के करीब परसेंटेज थी के जिनोंने बिल्कुल सही जवाब दिया और एक सवाल ऐसा था कि जिसमें ज्यादातर लोगों को पत जवाब था कि मना है अल्हा तबारक वाटाला को ओपर वाला कहना नहीं चाहिए दूसरा था क्या अल्लह नूर है और इसका जवाब था ययस अल्लह नूर और इस सवाल मुझे हैरत हुई एक चैनल एड़मीन साहब ने इसका जवाब में वर दिया कि नो अब मैंना उनको separate mail विगरा में नाम नहीं लेता कि मुझे ऐसा लगता है कि गलिबन उन्होंने दोके में इसको नो कर दिया या सवाल पढ़ा नहीं है या क्या रहा क्योंकि अच्छे अकीदे वाले हैं चैनल भी बड़ा है चैनल भी चलाते हैं और सही अलकीदा सुनी भी है और नात वगेर भी अच्छे बावजूद भी इनका जवब जब 9 में आया बड़ी हैरत हुई से जात गलती सुन से यसा हो गया तीसरे है कि अच्छे के लगतार इसे हो मखलू कहते हैं तो अच्छे के सिवा मैं बड़ा थारश ओया हैं ताला खालिक है बाकी तमाम अशियां जो हैं वो मखलोक हैं अल्ला ताला वाजिब वजूद है जी हां अल्ला ताला वाजिब वजूद है यानि ऐसा कोई लम्हा ऐसे कोई मुद्द नहीं कि जब ल्ला ताला का वजूद ना हो या नहीं था तो ल्ला ताला का वजूद हमेशा से है, हमेशा है इसलिए अपने से खाली नहीं होता कि कोई आलम, कोई लमः ऐसा हो कि वो दुनिया में उस वक्त खुड़ा मौझूद नहीं हो, तो ऐसा नहीं होता इसलिए अपने वज़ाब वजूद है इसके जवाब सही था, यहाज काफी लोगों ने इसको जो है ना गलत करा अल्ला ताला कदीम है तो अल्ला तबारख वताला कदीम है यानि हमेशा से और हमेशा उसको किसी ने पैदा नहीं किया वो खुद से है और वो कभी उसको कभी मौत नहीं आएगी उसको कभी नींद नहीं आएगी, यह हमेश्या से रहने वाली जात है, तो इसलिए इसमें कहा जाता है, कि अल्ला तबारख वतला कदीम है, इसका सही जवाब भी यस था, और जो छटा सवाल था, जिसमें लोग सबस्यादा कन्फ्यूज थे, और जात है, यह नहीं, तो उनको वो लवज गालिवन समझ में नहीं आए, तो इसमें सबस्यादा लोगों ने जवाब दिया, कि मालूम नहीं, अल्ला तबारख वतला की जात के सिवा, तमाम चीज़े हादिस है, मसलन यह के मिजाल के तोर पे कोई चीज़ पहले नहीं थी, बाद में वजूद में आई, और आगे चलके वो फना भी हो सकती, तो जाहिर है, तो लोगों नहीं, तो लोगों अगे चलके नहीं होगी, ऐसा नहीं ए तो अल्ह तबरकष वट वताल 때문에 ये ये अक्यदा रखना चाहिए कि अल्ह तबरकष वताल prem की जात की जात हादिस नहीं है कदीम है और उसके सीवार तमाम चीज़ जात हादिस हैं कि पहले नहीं थी जब अल्ह तब भ जात थाल्ह वताल सही उन्हें था साथे मों सवाल ये था कि बाजारों में बाजार मिलता है अठी में यह होती है कि इस में होती हैं qaagaz demais होती है यह जो कुराने पाग हाड कोपी में हमारे हाथ में होता है उसको मखलुक कहा जा सकता है आटवा सवाल था अल्ला तबारक बतालो को नभी का आशिक कहना यह आटवा सवाल यह सबसे यानि सेकिंड नमबर पर सबस्यादा खलत जवाब देने वाले लोग इसी में थे अल्ला तबारक बताला को आशिक कहना मना है और आशिक कहना नजाइज है अल्ला तबारक बताला को आशिक नहीं कहा जा सकता नावा सवाल यह था कि जहन्नमियों को यहन्म टॉाल्स टो जवारे वाजब tane डाले में डाले यानि गुना गारों को जहन्नम देना ला तालम पर वाजब है तो इसका जवाब था नहीं बाद लोगों ने लिखा यह ऐसा नहीं है अल्ला ताला पर कुछ भी वाजिब नहीं या आप ऐसा करोगे तो बदले में वैसा मिले यह उस पर लाजिम नहीं क्योंकि वो इस चीज की कैद में नहीं है यह उसका रहम है रहमत है कि वो चाहे तो जहन्नम के लोगों को बिना किसी अजाब के भी निकाल कर जन्नत में डाल दे और वो चाहे तो नमाजी मुत्तगी परेजगारों को बे सबब भी जहन्नम में डाल दे और उससे कोई स्वाल करने वाला नहीं और उसका फैसला हमेशा अदल और इंसाफ का ही फैसला होगा, लिहाज़ा ये नहीं कहा जा सकता, कि जो गुनागार है, उनको जहन्नम में अल्हा ताला डाले, ऐसा वाजिब है, तो ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं, वो चाहें जिस पर रहम करे जन्नत में डाल दे, वो चाहें जिस पर और जिसके गुनाहों को, यानि इसकी नेकियों को मिटा कर उसको जहन्नम में डाल दे, तो ऐसा कुछ वाजिब नहीं कि वो ऐसा ही करे जैसा, यानि हम लोग सोचते हैं कि नमाजियों को तो जन्नत में एक 50% लोगों ने इसमें गलत जवाब दिया नीद में लह्त गथा गाया का तेखना मंकिन है या नहीं है इसमें जवाब के नहीं है जबकि ऐसा है अल्दुआ liberum त घु하यँ के हुअ एक है यह थे सवाल जवाब जो फर्स टेस्ट में आये थे वह कुछ विनर थे बाकी लोग ये पूछ रहे थे कि इनको वाकी विनर्स के नाम वगेरा कैसे देख सकते हैं भी इसकी कोई तर्गीब समझ में नहीं आ रही किस तरह सब के रिजल्ट को शौफ कराया जाए कि सब के अपने अपने नमबर और न होता है और उसी वक्त उसके सवाल नजर आते हैं दस मिनट का टाइम होता आप उसको फिल करके सब्मिट कर दें अब ये टेस्ट का पेज कहां मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में इसी वीडियो के लिंक है है हैल्प डेक्स के नाम से आप उस पे क्लिक करें जब वो पेज नहीं हो रहा मेरे खायल से उन्हीं लोगों का टेस्ट छोटा भी होगा जिनको बात ही समझ भी नहीं आई के जो टेस्ट का पेज है वो टेस्ट के टाइम पर ही ओपन होगा एक्जाम से पहले वो पन नहीं होगा आप उसको पांच मिनिट पहले क्लिक कर करें रेडी रहें रेफ्रेश करते रहें पेज को जैसे ही वो उपन हो आप उसके अंदर अपने सवालात को भरना शुरू कर दें मगर उससे पहले उसके शो होने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता इसलिए हेल्प डेक्स की वीडियो देख लें जो लोग नए हैं वो ऑनलाइन इसलामिक टेस्ट क के नाम से यह मसाल शरीयत ऑनलाइन टेस्ट के नाम से तो आपको जो टॉप पर वीडियो देखे इस चैनल के नाम से मसाल शरीयत उसको देख लें उसके अंदर पूरी तफसील आपको जो है इंशाल्लात आला मिल जाएगी इस प्रणवार बनाया आप